सब्सक्राइब कीज़े विद्यावजन इस्टिटीट को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्टेश केस्टल वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए नमस्कार दोस्तों विद्यावजन इस्टिटूट में आपका स्वागत है मेरा नाम है हिमाशू और दोस्तों आज के इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे एक्सरसाइज 9.3 कोशन नमबर 16 तो चले दोस्तों कोशन नमबर 16 सॉल्व कर लेते हैं कोशन नमबर 16 इस चैप्टर का इस एक्सराइज का लास्ट कोशन है कोशन नमबर 16 है इन गिवन फिगर तो उसे सबसे पहले एक फिगर ड्रॉ कर लेते हैं यह एक फिगर है A, B, C, D, P, R अब इसमें आपस में इन डिग्नल्स को आपस में मिला देते हैं एरिया अफ D, R, C is equal to area of D, P, C एरिया अफ D, R, C is equal to area of D, P, C एरिया अफ B, D, P, area B, D, P is equal to area of A, R, C इन सबके एरिया आपस में बराबर है show that both the quadrilateral A, B, C, D and D, C, P, R are trapeziums quadrilateral A, B, C, D and D, C, P, R ये दोनों trapezium होंगे तो चले दोस्तों इसको solve कर लेते हैं now it is given that area of D, R, C area of D, R, C is equal to area of D, P, C और दोस्तों जैसा कि हम देख सकते हैं ये दोनों triangles जो है उनका base same है that is D, C triangle D, R, C and D, P, C both are on the same base D, C and also equal in area therefore both triangles must lie between same parallel lines दोस्तों ये दोनों same parallel lines के बीच में होना चाहिए that means D, C is parallel to R, P and if D, C is parallel to R, P then D, C, P, R is a trapezium और दोस्तों ये तो हमने prove कर दिया that D, C, P, R is a trapezium अब चलिए अगला part इसका solve कर लेते हैं चलिए now it is given that area of B, D, P is equal to area of A, C, R area of B, D, P is equal to area of A, C, R अब दोस्तों हम क्या करेंगे इस equation में area of D, R, C and D, P, C इन दोनों को less कर देंगे तो यह हो जाएगा area of B, D, P minus D, P, C is equal to area of A, R, C minus D, C, R इन दोनों triangles को less कर देंगे और जैसा कि हम जानते हैं दोनों triangles के area अपस में equal है अब दोस्तों देखिए area of B, D, P minus D, C, P इस triangle में से यह नीचे वाला triangle हटा देंगे क्या बचेगा केवल यह बचेगा that is area of B, D, C similarly ARC में से ARC में से D, C, R घटा देंगे तो यह बचेगा triangle ADC अब दोस्तों यह प्रूफ हो गया कि दोनों triangles का area सेम है ना triangle B, D, C and A, D, C are on the same base DC and also equal in area therefore both triangle must lie between the same parallel lines hence AB is parallel to DC and therefore ABCD इसे trapezium और दोस्तों यही हमको प्रूफ करना था तो दोस्तों यहाँ पर हमारी exercise 9.3 finish होडाती है साथी साथ हमारा chapter 9 भी finish होडाता है तो दोस्तों thank you for watching this video उम्मीद करता हूँ आपको मेरे videos पसंद आया होंगे दोस्तों अगर आपको मेरे videos पसंद आया है तो please मेरे videos को like करें अपने दोस्तों के साथ share करें मुझे जुड़े रहें मेरे channel को subscribe करें आपको मेरे videos कैसे लगे मुझे comment section में जरूर पता है thank you so much and take care